नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
पहली बड़ी खबर की बात तो मॉब लिंचिंग मामले में सख्त हुई हेमंत सरकार, केसों के त्वरित निपटान के लिए गठित होगा फास्ट ट्रैक कोर्ट। झारखंड में पिछले कुछ सालों के दौरान हुई मॉब लिंचिंग की घटनाओं को लेकर सूबे की हेमंत सरकार ने सख्त रुख अख्तियार करते हुए अहम कदम उठाया है। राज्य सरकार ने मॉब लिंचिंग के मामलों के त्वरित निपटान के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट के गठन का फैसला किया है ताकि उसके पीड़ितों को जल्द से जल्द त्वरित न्याय उपलब्ध कराया जा सके। झारखंड के संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने विधानसभा की कार्रवाई के दौरान एक लिखित सवाल के जवाब में कहा है कि झारखंड में साल 2016 से लेकर अब तक मॉब लिंचिंग, भीड़ द्वारा पीट पीट कर हत्या की करीब 46 मामलों को अंजाम दिया गया है। उन्होंने सदन को बताया है कि मॉब लिंचिंग की इस घटना में करीब इक्यावन अभियुक्तों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है, जबकि इसके पीड़ितों को करीब उन्नीस हजार नौ सौ रुपये मुआवजा के तौर पर आवंटित किया गया है। उन्होंने सदन को बताया कि मॉब लिंचिंग मामलों के त्वरित जो निपटान के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट के गठन करने का मामला सरकार के पास विचाराधीन है। अगली बड़ी खबर की बात तो हजारीबाग में रामनवमी जुलूस को अनुमति देने की मांग को लेकर विधायक ने दिया धरना। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के ग्यारहवें दिन सोमवार को सदन के मुख्य द्वार पर हजारीबाग सदर विधायक मनीष जायसवाल ने हजारीबाग में रामनवमी जुलूस को अनुमति देने की मांग को लेकर धरना दिया। इस मामले पर भाजपा विधायकों ने विधानसभा के मुख्य द्वार पर हिंदू विरोधी सरकार होश में आओ के जमकर नारे लगाए। मौके पर मनीष जायसवाल ने कहा है कि हजारीबाग के रामनवमी का अपना इतिहास है। कोरोना के कारण पिछले दो वर्ष से यह बंद है, लेकिन अब सभी चीजों को बंद से मुक्त कर दिया गया है। उन्होंने सदन में सरकार से मांग की है कि हजारीबाग में रामनवमी जुलूस की अनुमति दी जाए। जायसवाल ने कहा है कि यह हिंदू धर्म के साथ सरकार की तुष्टिकरण नीति को दर्शाता है। उन्होंने कहा है कि सरकार को इस पर जल्द निर्णय लेना चाहिए। यह मामला करोड़ों हिंदुओं की आस्था से जुड़ा है। अगली बड़ी खबर की बात को तो रामगढ़ में सड़क हादसा, सिवान से रांची जा रही बस को कंटेनर ने मारी टक्कर, आठ लोग गंभीर, रिम्स रेफर। झारखंड के रामगढ़ में सोमवार की सुबह भीषण हादसा हुआ। नेशनल हाईवे फोर लाइन पर चुटुपालू घाटी में सुबह करीब चार बजे बिहार के सिवान से रांची जा रही श्री ट्रेवल्स नामक यात्री बस को एक कंटेनर वाहन ने टक्कर मार दी। इससे बस व कंटेनर मौके पर पलट गए। हादसे में बस पर सवार दो दर्जन से अधिक यात्री घायल हो गए। दुर्घटना में आठ यात्रियों को गंभीर चोट आई है। दुर्घटना के बाद घायल यात्रियों के बीच कोहराम मच गया। घटना की सूचना पाकर घाटी गश्ती में तैनात रामगढ़ थाना पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। इसके बाद राहत कार्य शुरू किया गया। घायल यात्रियों को बस से सुरक्षित निकालकर इलाज के लिए रामगढ़ सदर अस्पताल भेजा गया। प्राथमिक इलाज के बाद गंभीर रूप से घायल आठ यात्रियों को बेहतर इलाज के लिए रिम्स रांची रेफर किया गया। दुर्घटना के बाद चुट्टूपालू घाटी में करीब एक घंटे तक वाहनों का आवागमन बाधित रहा। पुलिस ने क्रेन के जरिए दुर्घटनाग्रस्त कंटेनर व बस को सड़क से हटाकर आवागमन को सामान्य कराया। बताया जा रहा है कि रांची की ओर से आ रहे कंटेनर वाहन की गति काफी तेज थी, वह गलत दिशा में था। बस अपने दिशा से होकर रांची जा रही थी। दुर्घटना के बाद कंटेनर चालक व खलासी मौके पर वहां से भाग गए। पुलिस ने कंटेनर वाहन को जब्त कर लिया है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में पिछले 24 घंटे मिले कोरोना के 15 नए मामले। झारखंड के 20 जिलों में कोरोना के एक भी मरीज नहीं मिले हैं। हालांकि राज्य में सबसे अधिक 11 नए केस राजधानी रांची में मिले हैं। बावजूद राज्य में कोरोना मरीजों के मिलने का सिलसिला जारी है। झारखंड में पिछले 24 घंटे में कोरोना से मात्र 45 लोग स्वस्थ हुए हैं। इसके विपरीत राज्य के चार जिलों में कोरोना के 15 नए मरीज मिले हैं। राज्य में कोरोना के सक्रिय केस 215 बचे हैं। इसमें से सबसे अधिक 110 राजधानी रांची में हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे में रांची से 11, धनबाद से 2, पूर्वी सिंहभूम से 1 और गिरिडीह से 1 मरीज मिले हैं।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
अगली बड़ी खबर की बात को तो कोडरमा में सड़क दुर्घटना, पत्नी को ड्यूटी से वापस लाने के लिए घर से निकला युवक, रास्ते में स्कूटी को बस ने मारी टक्कर, मौत। कोडरमा के डोमचांच थाना क्षेत्र के नीरू पहाड़ी के पास रविवार की रात हुई सड़क दुर्घटना में युवक की मौत हो गई। युवक की पहचान 35 वर्षीय अभिषेक कुमार के रूप में की गई है। अभिषेक अपने घर से कोडरमा सदर अस्पताल के लिए निकला था। उनकी पत्नी सदर अस्पताल में बतौर स्वास्थ्यकर्मी कार्यरत है। पत्नी रानी कुमारी की ड्यूटी खत्म होने के बाद वह उसे घर लाने के लिए निकला था। इसी दौरान यात्री बस ने युवक की स्कूटी को अपनी चपेट में ले लिया। इसमें युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। स्थानीय लोग युवक को अस्पताल ले जा रहे थे। रास्ते में युवक ने दम तोड़ दिया। अगली बड़ी खबर की बात तो ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन कराने के लिए आप 15 मार्च तक दे सकते हैं आवेदन। मैनुअल ड्राइविंग लाइसेंस डीएल को ऑनलाइन कराने के लिए लोग अब मंगलवार तक आवेदन दे सकेंगे। पूर्व में डीटीओ की ओर से आवेदन देने की अंतिम तिथि 12 मार्च रखी गई थी। लोगों की जरूरतों को देखते हुए तिथि बढ़ाई गई है। इस अवधि के बाद डीटीओ कार्यालय में कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। डीटीओ कार्यालय की ओर से मिली जानकारी के अनुसार 12 मार्च तक कुल छब्बीस आवेदन मिले हैं। इनमें से सोलह सौ बावन लोग के डीएल ऑनलाइन हो चुके हैं, जबकि 760 आवेदन का अप्रूवल बाकी है। वहीं 250 आवेदनों की एंट्री बाकी है। डीएल ऑनलाइन कराने के लिए 19 फरवरी से आवेदन जमा लिए जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो साहिबगंज में तालाब से बरामद की गई लाश, दो दिनों से लापता था दिव्यांग पहाड़िया युवक दिग्घी हटिया जाने के लिए घर से निकला। साहिबगंज के रांगा थाना क्षेत्र के बड़ा दिग्घी के निकट स्थित तालाब से सोमवार की सुबह एक युवक का शव बरामद किया गया है। युवक की पहचान बूढ़ी बस्ती निवासी सुरजा पहाड़िया उम्र करीब 40 वर्ष के रूप में हुई है। पिता गंगा पहाड़िया ने शव की पहचान की। इसके बाद लाश को पोस्टमार्टम के लिए अनुमंडल अस्पताल राजमहल भेज दिया गया। पुलिस ने बताया है कि इस मामले में अस्वाभाविक मौत का मामला दर्ज किया गया है।
सुरजा दिव्यांग था, वह दोनों आंखों से देख नहीं पाता था, वह लाठी के सहारे आता जाता था। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची रेलवे स्टेशन का होगा कायापलट, 210 करोड़ रुपए खर्च कर बनेगा वर्ल्ड क्लास, ऐसा होगा लुक। रांची रेलवे स्टेशन को भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन की तर्ज पर वर्ल्ड क्लास अत्याधुनिक सुविधा से लैस बनाया जाएगा। रांची रेल मंडल ने इसके लिए 210 करोड़ रुपए का प्रस्ताव बनाया है। पूरी तरह तैयार होने के बाद यह विश्वस्तरीय मॉडल रेलवे स्टेशन अंदर और बाहर से बिल्कुल एयरपोर्ट जैसा दिखेगा। इस प्रस्ताव को अमल में लाने के लिए कई भवनों को ध्वस्त करने की बात कही गई है। मंजूरी के लिए प्रस्ताव को दक्षिण जो है पूर्व रेलवे मुख्यालय भेज दिया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो मेधा डेयरी का दूध लेकर रांची से बोकारो आ रहा वाहन ट्रक से टकराया, खलासी की मौत। रांची से मेधा डेयरी का दूध लेकर आ रहा वाहन सोमवार तड़के एनएच तेईस पर हादसे का शिकार हो गया। चरगी गांव के पास वाहन ने एक खड़े ट्रक को टक्कर मार दी। इससे मौके पर ही वाहन के खलासी की मौत हो गई। खलासी बोकारो के सेक्टर 12 का रहने वाला था। हादसे के बाद हजारों रुपए का दूध, दही, लस्सी आदि बर्बाद हो गया। पेटरवार थाना इलाके के चरगी गांव के निकट नेशनल हाईवे तेईस पर एक ट्रक से मेधा दूध लदा 609 वाहन पीछे से जा टकराया, जिससे 609 वाहन के उपचालक की मौके पर ही मौत हो गई। घटना अहल सुबह साढ़े तीन बजे लगभग की है। सूचना मिलते ही पेटरवार थाना पुलिस मौके पर पहुंची एवं काफी मशक्कत कर शव को बाहर निकाला। दुर्घटना के बाद ट्रक एवं 609 वाहन के चालक मौके से फरार हो गए। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सरहुल पर्व पर निकलेगी भव्य शोभा यात्रा। सरहुल पूजा महोत्सव की तैयारी को लेकर केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की की अध्यक्षता में सिरोम टोली में धार्मिक सामाजिक संगठनों की बैठक हुई। बैठक में अजय तिर्की ने कहा है कि कोरोना महामारी के मद्देनजर पिछले दो वर्ष समिति की ओर से सरकार की गाइडलाइन का पालन करते हुए सिर्फ पूजा अर्चना कर सरहुल पर्व का आयोजन किया गया। इस वर्ष सरहुल के मौके पर भव्य आयोजन होगा। रांची के विभिन्न क्षेत्रों से शोभा यात्रा निकाली जाएगी। इसके साथ ही जो है पारंपरिक वेशभूषा में नृत्य करते लोग जो है सिरोम टोली पहुंचेंगे। समिति अच्छा प्रदर्शन करने वाली खोड़ाहा टीम को प्रोत्साहित करेगी। प्रथम पुरस्कार के रूप में इक्यावन हजार रुपये, द्वितीय पुरस्कार में इकतीस हजार रुपये और तृतीय में इक्कीस हजार रुपये होंगे। जो है सांत्वना पुरस्कार इक्यावन सौ रुपये दिए जाएंगे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो जामताड़ा में कोलकाता पुलिस ने मारा छापा, चार साइबर अपराधी गिरफ्तार, ट्रांजिट रिमांड पर ले गई टीम। एक वर्ष पहले हुई एफआईआर। पश्चिम बंगाल की कोलकाता पुलिस की जो है डिटेक्टिव डिपार्टमेंट ने जामताड़ा में छापेमारी की। टीम ने मिहिजाम पुलिस की मदद से मिहिजाम से एक तथा जामताड़ा से तीन साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। चारों आरोपियों को जामताड़ा एसडी जेएम की अदालत से पेश कर पुलिस तीन दिनों के ट्रांजिट रिमांड पर कोलकाता ले गई। छापेमारी की यह कार्रवाई शनिवार देर रात की गई। रविवार को टीम इन्हें अपने साथ ले गई। इनके खिलाफ कोलकाता के बोऊ बाजार थाना में पिछले वर्ष पचहत्तर हजार रुपए की ठगी करने का आरोप है। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची में युवती को दोस्त के घर ले गया प्रेमी, चार दोस्तों संग पार्टी की, फिर धमकाकर किया सामूहिक दुष्कर्म। सुखदेव नगर थाना क्षेत्र में रहने वाली एक युवती से सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पुलिस के अनुसार 10 मार्च को युवती का प्रेमी मिसिर गोंदा स्थित दोस्त के घर उसे लेकर गया था, जहां पार्टी करने के बाद प्रेमी समेत पांच दोस्तों ने युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया। पीड़िता ने रविवार को गोंदा थाने में प्रेमी समेत पांच लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। दर्ज प्राथमिकी में पीड़िता ने बताया है कि पिछले एक वर्ष से मोहन नामक युवक के संपर्क में थी। मोहन 10 मार्च को उसे अपने साथ लेकर मिसिर गोंदा स्थित दोस्त करण कुमार के घर ले गया, जहां पहले से करण, राहुल, अनुकूल और जो है पंडित जी नामक युवक मौजूद था। पुलिस ने प्राथमिकी दर्ज कर करण को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस फरार अन्य जो है चार आरोपियों की गिरफ्तारी के प्रयास कर रही है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।